नमस्कार, Shrimad Ramayan की एक और एपिसोड की रिव्यू में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, कहानी कहाँ तक गया था? कहानी गया था राम, लक्ष्मण और सीता का अभी वनवास होगा और लक्ष्मण को सभी से परमिशन लेना होगा। तो लक्ष्मण क्या करते हैं, पहले अपनी माता सुमित्रा से वो परमिशन लेते हैं, फिर माता कौशल्या से वो परमिशन लेते हैं, फिर अपनी पत्नी उर्मिला से वो परमिशन लेते हैं। और वहाँ पे लक्ष्मण और उर्मिला के बीच एक अच्छा सा इमोशनल सीन भी हमें दिखाया गया। अभी तक Shrimad Ramayan में उर्मिला को उतना स्क्रीन टाइम नहीं मिला है। कहने का मतलब है उर्मिला की ज़्यादा डायलॉग हमें सुनाई नहीं दिया है और आगे भी नहीं देगा, क्योंकि उर्मिला की कैरेक्टर का अंत यहीं पर ही होगा। आगे क्या होगा, आगे उर्मिला चौदह वर्ष तक सोती रहेगी ताकि लक्ष्मण वहाँ पे चौदह वर्ष तक जागता रहे। तो ये सीन होगा। तो उर्मिला की तो और रोल नहीं है, लेकिन इस एपिसोड में जितना भी रोल था, दो तीन मिनट का इमोशनल रोल था, वहाँ पे उर्मिला की कैरेक्टर में जो भी एक्ट्रेस है, उनका नाम जो भी है, उन्होंने अच्छा काम करके दिखाया है, ठीक है। और वहाँ पे दोस्तों पता चलता है उर्मिला भी कितना बड़ा बलिदान दिए थे। उर्मिला अपनी पति लक्ष्मण से चौदह वर्ष अलग रही और उन्होंने एक कड़ी व्रत निभाया था। चौदह वर्ष तक सोते रहना कोई छोटी मोटी बात तो है नहीं। फिर दोस्तों आगे राम, लक्ष्मण और सीता का वनवास होगा। यहाँ पे मुझे कंट्रोवर्सी याद आ रहा है। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के समय बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ था। शंकराचार्य प्राण प्रतिष्ठा का विरोध कर रहे थे, उनके हिसाब से अधूरी मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं होना चाहिए। और शंकराचार्य का ऐसा भी कहना था कि एक अच्छा मुहूर्त 22 तारीख को नहीं पड़ रहा है, यानी कि जनवरी 22 को राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा हुआ था, उस दिन एक अच्छा मुहूर्त नहीं है जिसमें कि एक मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा कराया जाए, ऐसा शंकराचार्य का दावा था। वहाँ पे दोस्तों शंकराचार्य को काउंटर करने के लिए लोग बोले थे, एक न्यूज एंकर बोले थे कि तुलसी Ramayan में यानी कि रामचरितमानस में एक श्लोक है जहाँ पे ऋषि वशिष्ठ बोलते हैं जब भी राम आएंगे वो दिन शुभ हो जाएगा। तो राम के लिए कोई शुभ मुहूर्त की जरूरत नहीं है, राम का प्राण प्रतिष्ठा जिस दिन होगा वो ऑटोमेटिक शुभ मुहूर्त बन जाएगा। ऐसा काउंटर करने के लिए शंकराचार्य को वो लोग बोलते हैं। लेकिन शंकराचार्य के आंसर दोस्तों काफी जबरदस्त था। शंकराचार्य बोलते हैं गुरु वशिष्ठ, रामचरितमानस में गुरु वशिष्ठ ये एक्साइटेड में आके बोल दिए थे क्योंकि अगले दिन राम का राज्य अभिषेक होना था। तो गुरु वशिष्ठ बोल दिए थे राम जब भी आएंगे वो दिन शुभ हो जाएगा। लेकिन क्या अगले दिन राम का राज्य अभिषेक हो पाया? नहीं हो पाया दोस्तों। राम को चौदह वर्ष का वनवास मिला था, उनका राज्य अभिषेक नहीं हो पाया, वो अयोध्या का राजा नहीं बन पाए थे। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है, कोई भी अगर आप शुभ काम करने जा रहे हो तो शुभ मुहूर्त होना जरूरी है। अगर आप लाइफ में कुछ बड़ा करने जा रहे हो, कुछ बड़ी चीज़ों का उद्घाटन कर रहे हो, या फिर लाइफ की कुछ बड़ा कदम उठाने जा रहे हो, तो उसका शुभ मुहूर्त देख लीजिए। और शुभ मुहूर्त से अगर आप काम शुरू करेंगे तो आपकी काम अनुकूल परिस्थिति में आगे बढ़ेगा और जल्दी जल्दी आपका काम हो जाएगा।
तो ये चीज़ दोस्तों मुझे सीखने को मिला था शंकराचार्य से और मुझे लगा कि आपके साथ मैं ये शेयर करूं, तो ये चीज़ को मैं शेयर कर दिया। तो ये तो हो गया कुछ अलग सी बातें। अब हम टॉपिक में फिर से वापस आ जाते हैं। लास्ट वीडियो में मैं बोला था राम सीता की कन्वर्सेशन मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। पहली बात तो ये है, सीता राम को कभी श्री राम बोल रहे हैं, कभी रघुनंदन बोल रहे हैं, कभी आर्य बोल रहे हैं। उनकी बातों पे कोई कंस्टेंट चीज़ नहीं है। आइदर वो आर्य बोले या फिर रघुनंदन बोले या फिर श्री राम बोले, क्योंकि अगर कोई पत्नी पति को बुला रही है तो रोज़ रोज़ तो विभिन्न नाम से तो नहीं बुलाएंगे ना, एक नाम से ही बुलाएंगे। तो ये तो हो गया एक बात। दूसरी बात ये है, राम सीता की जो कन्वर्सेशन था वो काफ़ी साइलेंट था, काफ़ी आराम आराम से वो दोनों कन्वर्सेशन कर रहे थे। ऐसा बुक में लिखा नहीं गया है। राम आकर सीधा सीता को बोलते हैं, मैं वनवास करने के लिए जा रहा हूँ, तुम सबका ख्याल रखना, भरत के साथ कोई कटु बात मत करना, भरत के सामने मेरा कोई प्रशंसा मत करना। ऐसा राम सीता को समझा रहे थे। लेकिन सीता वहाँ पे राम के ऊपर गुस्सा भी हो गए थे और सीता दुखी भी थे कि आप मुझे मत समझाओ कि मुझे कैसे रहना है और मैं यहाँ पे पहली बात तो नहीं रहूँगी, आपके साथ जाऊँगी। ऐसे फिर बात चालू हुआ था। राम बहुत कोशिश किए थे कि सीता वनवास ना जाए, क्योंकि राम को नहीं चाहिए था कि सीता वन में पीड़ा सहे, क्योंकि वन का जो जिंदगी होगा वो काफ़ी कष्ट भरा होगा। अगर आपको रियलाइज नहीं हो रहा है तो मैं थोड़ा एग्जाम्पल दे देता हूँ। हम लोग आज की वन की बात नहीं कर रहे हैं, उस टाइम की वन की बात कर रहे हैं। उस टाइम में वन में हिरण होते हैं, बाघ होते हैं, शेर होते हैं, बहुत सारे कीड़े मकोड़े होते हैं, बहुत प्रकार की सांप होते हैं और बहुत सारे पॉइजनस स्नेक होते हैं, पॉइजनस इंसेक्ट, पॉइजनस एनिमल, बहुत कुछ प्रकार की चीज़ें वन में देखने को मिलेगा। तो ऐसे एक ज़िंदगी में सीता को प्रोटेक्ट कर पाना ऑब्वियस सी बात है राम के लिए मुश्किल है और सीता को भी रहना मुश्किल होगा, ये राम को लग रहा था। तो राम बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे थे, सीता आप अयोध्या में रुक जाओ और मैं वनवास करके आता हूँ, लेकिन सीता ने नहीं माना और सीता एश्योर किया कि मैं आपके ऊपर बोझ नहीं बनूंगी। ये क्वालिटीज होता है कि मैं वन में रह सकता हूँ। तो इस तरीके से सीता राम को समझाते हैं और कन्वर्सेशन करते करते सीता तो बीच में इतना दुखी हो गए थे कि वो अनकॉन्शियस भी हो गए थे। तो ये चीज़ देख के फिर राम एग्री हो गए थे। तो उनका जो कन्वर्सेशन था काफ़ी लंबा था, काफ़ी अच्छा डिस्कशन के बाद फिर राम एग्री हुए थे कि हाँ तुम भी मेरे साथ वन में जा सकते हो। तो ये चीज़ हुआ था। तो उनकी कन्वर्सेशन को और अच्छे तरीके से दिखाया जा सकता था, जो कि लास्ट वीडियो में मैं उतना अच्छे तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया था, क्योंकि जिस जगह पे मैं वीडियो शूट कर रहा था आप देख सकते हैं उस जगह पे सब कुछ एक्सप्लेन करना उतना संभव नहीं था। तो दोस्तों अभी राम, सीता और लक्ष्मण का वनवास हो जाएगा, फिर भरत आएंगे, फिर भरत राम के साथ भेंट करेंगे और भरत फिर राम की पादुका अपने सर पे रखकर अयोध्या वापस आ जाएंगे और अयोध्या का भार भरत संभालेंगे जब तक राम वापस न आ जाए। वहाँ तक जाएगा अयोध्या कांड, जब भरत और राम का भेंट हो जाएगा और फिर भरत वापस आ जाएंगे, वहाँ तक अयोध्या कांड है। उसके बाद अरण्य कांड शुरू हो जाएगा।
तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ आप शेयर भी कर सकते हैं। अभी के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद।